है कि बॉलीवुड की कोई मूवी नहीं चल रही। लोगों को लगता है कि बॉलीवुड बायकॉट हो रहा है इसलिए नहीं चल रही। देखिए इसकी बड़ी, पहले तो बायकॉट क्यों हो रहा है थोड़ी सी वजह जानते हैं, थोड़ी जानकारी होनी चाहिए हमें। आपने देखा होगा देश में इतने बड़े बड़े आंदोलन हुए पिछले सालों में, किसान आंदोलन हुआ, बेरोजगारी आंदोलन हुआ, थोड़ी सीरियस बात करूंगा। उन सब में आपने देखा कि लोग परेशान हुए, लेकिन किसी सेलिब्रिटी ने, किसी अभिनेता ने, किसी अभिनेत्री ने ये जरूरी तक नहीं समझा कि वो इस देश की जनता के हित में सिर्फ इतना सा ट्वीट कर दें कि हम आपके साथ हैं। हमने भी बहुत सारे ट्वीट किए, बहुत सारे लोगों ने किए, बहुत सारे लोग लगे रहे, ऐसा नहीं है। पता है आपके जीवन में सफल सफल होने का कोई महत्व तो नहीं है अगर आप उस जगह भी खामोश खड़े रहे जहां आपका बोलना बहुत जरूरी था। वो देश कभी आगे नहीं बढ़ सकता जिस देश में जिन लोगों को हम इन्फ्लुएंसर कहते हैं, जिन लोगों के पीछे जनता पागल होती है, वो लोग उस वक्त भी शांत खड़े रहे। आज आप देखते होंगे क्रिकेट से लोगों का जो लगाव था वो कम हुआ है। क्रिकेट खेलना पसंद है लोगों को, लेकिन आज लोग मैच के लिए पागल नहीं होते, क्योंकि इतना कॉमर्शलाइज हो गई चीजें, लोगों को लगने लगता है कि ये अपने फायदे की चीज कर रहा है, मैं क्यों टेंशन लूं। लाइक जैसे पहले सहवाग आउट हो जाता था तो कई बार हमारी आंखें गीली सी हो जाती थी, भारत हार रहा है। लेकिन आज इन लोगों को कोई मतलब नहीं होता। हम देखते हैं कि ये मैच हारने के बाद भी खुश हैं क्योंकि इनको तो बढ़िया पैसा मिल रहा है कमाई एडवर्टाइजमेंट में, वही मैं कह रहा हूं। लेकिन इनमें से किसी भी शख्स ने ये जरूरी नहीं समझा जिस वक्त देश की गरीब जनता, देश के लोग पैदल धूप में जा रहे थे, पैर छन गए थे उनके, किसी ने एक ट्वीट करना जरूरी नहीं समझा था कि हम इस देश के साथ हैं और इस देश को अच्छा करेंगे। आज हम ये कर रहे हैं, कोई आगे बढ़ के नहीं आया था। अगर मैं सोनू सूद जी को छोड़ दूं तो, या और एक दो लोग आए होंगे, मतलब मदद करना तो दूर, लोगों ने कहा तक नहीं। दुख की बात यह, तो जनता के दिल में वो दर्द है। लेकिन ये दर्द तो उनकी बात हो गई जो पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन इन वजह से इस जनता ने, इन नेताओं ने या इन अभिनेताओं ने कभी ये नहीं सोचा कि जब लोग ही बेरोजगार रहेंगे, कंगना जैसे लोगों ने तो बंदर कह दिया था, तो हमारी मूवी देखेगा कौन? हम जैसा, आप जैसा युवा ही अपनी युवाइनी को लेकर के मूवी देखने जाता था। तो पहली वजह बायकॉट की तो ये है कि लोग का इमोशंस खत्म हो गया इन लोगों के प्रति। भाई हम उन्हीं लोगों को देखना पसंद करते हैं, हमारे इमोशंस जुड़े हुए हैं। अब वो इमोशंस वाली बात इन लोगों ने खत्म कर दी कि इनको अपने फायदे से मतलब है, जनता बाहर में जाए। और दूसरी चीज ये है कि देश में जिस तरीके से महंगाई बढ़ी है तो एंटरटेनमेंट भी महंगा हो गया है। आदमी ये सोचता है कि मैं मूवी देखने जाऊंगा, पॉपकॉर्न से लेकर के हजार डेढ़ हजार आराम से खर्चा होगा, और वहीं वो मूवी आराम से टेलीग्राम में इजीली अवेलेबल है, ओटीटी प्लेटफॉर्म पे इजीली अवेलेबल है, तो वो वहां से देख लेता है। दूसरी चीज दूसरी चीज कि लोग अब अपने एंटरटेनमेंट के लिए मूवियों पे उतना डिपेंड नहीं है।
आजकल पहले हम लोगों के पास समय रहता था क्योंकि मोबाइल का इस्तेमाल कम था। अगर मैं आज से छह सात साल आठ साल पहले की बात करूं तो नोकिया इक्यावन तीस था मेरे पास, मूवी नहीं आ सकती, लैपटॉप भी नहीं है, नहीं देख सकते, तो वही एक साधन एंटरटेनमेंट का होता था। आज लोग डरते भी हैं अपनी प्रेमिका को साथ ले जाके मूवी देखने में कि इतना सोशल मीडिया है, कोई भी वीडियो बना के पापा को भेज देगा, चाचा को भेज देगा, कोई देख लेगा। ये भी एक डर है आज। पहले ये डर नहीं था कि लोग वीडियो बना रहे हैं आपकी, आजकल देखते हो आप हर छोटी से छोटी चीज की वीडियो बन जाती है, हर छोटी से छोटी चीज की। तो लोग इस चीज से भी डरे हुए हैं। और दूसरा ये है कि लोग आजकल अपने फोन में इतना इंगेज हो गए कि उनको मूवी के एंटरटेनमेंट की जरूरत नहीं है। आज इंस्टाग्राम, टेलीग्राम में डायलॉग्स आ जाते हैं, वही क्रक्स होता है, उस एक डायलॉग के पीछे रेडी मूवी हिट हो गई थी। जो पुरानी मूवियां होती थी, चाहे सलमान, इनकी क्या एक एक डायलॉग पे मूवी हिट हो जाती थी, वो डायलॉग पे आज इतनी रील्स बन जाती हैं कि आप स्क्रॉल करो, खेल खत्म, कुछ बचता ही नहीं देखने के लिए, कोई सस्पेंस रहता ही नहीं। तो भैया मैं इन अभिनेत्री अभिनेताओं से भी गुजारिश करूंगा, छोड़ो तुम भी कहाँ यूट्यूब चैनल बनाओ, इंस्टाग्राम बनाओ, रील डालो, अपने घर की कहानियां दिखा, काफी है। जो भी दो चार लाख रुपए यूट्यूब से एंजॉय करो, क्या चक्कर में पड़े हुए कि मूवी में एक सौ तीस करोड़ क्यों खराब कर रहे हो, है लाल सिंह चड्ढा साहब, क्या मतलब है एक सौ तीस करोड़ रुपए साहब ने मूवी में लगाए, पैसे में धुआं लगा रहे हो। आज के बाद मैं देख ना लूं किसी मूवी में कार जला दी रोहित शेट्टी, ध्यान से सुन लेना, देश की प्रॉपर्टी जला रहे हो तुम, तुम तो बाबा हो, बुलडोजर चला दोगे कहीं भी, कार जला दी, ये कैसे खर्चा आ जाता है, हमने नहीं बनाई मुखर्जी नगर मसला है, पंद्रह हजार में बनके तैयार हो गई थी, लोगों ने देखी नहीं, तीन मिलियन लोग देख चुके, कम होते यहाँ जो है इन लोगों की मूवी नहीं देख रहे बीस हजार लोग भी। अरे छोटी छोटी क्लिप्स बनाओ अपना, डालो यूट्यूब पे, क्या मतलब है, क्योंकि अब चल नहीं पाएगा। जनता बड़ी दुखी है आपसे, लोगों के इमोशंस खत्म हो गए। और दूसरी चीज, उसको एंटरटेनमेंट के लिए मूवी की जरूरत नहीं रही है, mobile is sufficient. Oppo Vivo का हम लोग धन्यवाद करते हैं जिन्होंने सबके हाथ में मोबाइल थमा दिया। देश के प्रधानमंत्री का धन्यवाद करते हैं जिन्होंने ऐसी कंपनियों के मोबाइल यहाँ बिचवाए जिससे सबके हाथ में मोबाइल फोन पहुंचा। तो बहुत ही अच्छी चीज है ये, क्योंकि देखिए एंटरटेनमेंट का ऐसे ही है। अब हमारे आपके टाइम पे तो हम बंदरों का नाच देखते थे, गांव में बंदर आ रहा है नाच दिखा रहा है, रीछ आ रहा है नाच दिखा रहा है, नहीं देखते थे भाई? भाई वो कर दो ना, क्या दिक्कत है, कमेंट नहीं पढ़ रहा हूं मैं अभी। तो मैं कह रहा हूं कि बंदर का नाच देखते थे, हमारे गांव में सांप खेल दिखाने वाला आता था, मदारी आता था, अब कहाँ आ रहा है? तो लोगों के एंटरटेनमेंट के, लोगों का एंटरटेनमेंट का तरीका बदल गया, जरिया बदल गया, बहुत सारी चीजें बदली, और इन दो साल में कोविड में ये भी बदला। तो इसमें कोई नई चीज नहीं है, इसमें कोई वाव फैक्टर नहीं है, मूवी नहीं चली, इट्स ओके टाइप की बात है। बट इन लोगों को सीख लेनी चाहिए कि जहां लोग आपको भगवान मानते थे वहां आपके फेवर में लोग आए नहीं।
पहले ये होता था कि शाहरुख खान साहब को किसी ने कुछ कर दिया और लोग चढ़ गए, ऊपर आ गए। अब नहीं है लोग आपके उतना साथ, क्योंकि आपने लोगों को नहीं दिया जिस वक्त लोगों को उनकी जरूरत थी। आपने दिल पे देखिए, पता है कोई किसी का यहाँ भला नहीं कर देता। कोई जब कंधे पे हाथ रख के इतना भी कह देता है ना, हम साथ खड़े हैं, टेंशन मत लेना, कोई दिक्कत तो नहीं, इतना पूछ लेता है ना, इसी में अपनापन प्राप्त हो जाता है। कुछ और सहारे की जरूरत नहीं होती। सहारा इतना काफी होता है कि कोई कह दे ठीक तो हो ना, आज तुम्हारी डीपी नहीं दिख रही, क्या हुआ, सब ओके तो है ना, स्टेटस पे डॉट लगा हुआ है, इतना काफी होता है। तो लोगों का हमदर्द बनना सीखिए। आज के लिए इतना ही, अगली क्लास में फिर मिलेंगे इसी उत्साह उमंग के साथ। तब तक ख्याल रखिए, खुश रहिए। Bye bye, take care, good night, love you, thanks a lot, bye.